इस क्वेश्चन के अंदर आपने क्या करना है, एक नाम लेना है यूज़र से, और नाम लेने के बाद यूज़र से पूछना है कि वो आगे कंटिन्यू करना चाहता है या नहीं करना चाहता। अगर वो रिस्पॉन्स करता है यस, यानी वाई अगर एंटर करता है, तो फिर दोबारा से हम नाम पूछेंगे, और अगर वो एन एंटर कर देता है यानी नो, तो इसका मतलब हमें यहीं पर थैंक्स मैसेज डिस्प्ले करा देना है। स्क्रीन किस तरीके से आएगी वो एक बार देख लेते हैं। सबसे पहले स्क्रीन पे आएगा enter a name equal to, यहाँ पर कर्सर आएगा, यूज़र यहाँ पर नाम डालेगा। मैंने अभी कोई नाम नहीं डाला है। नाम एंटर करने के बाद नेक्स्ट लाइन पे आएगा कंटिन्यू वाई और एन, यानी यस और नो, क्वेश्चन मार्क भी आएगा, इक्वल टू भी आएगा। यहाँ पे कर्सर आ रहा होगा ताकि यूज़र वाई या एन में से कुछ एंटर कर सके। मान लीजिए यूज़र ने डाल दिया वाई, तो नेक्स्ट लाइन पे फिर से आएगा enter a name equal to, और उसके आगे कर्सर आ रहा होगा ताकि यूज़र यहाँ पर कोई नाम डाले। नाम डालने के बाद नेक्स्ट लाइन में आएगा कंटिन्यू वाई और एन, यस और नो। इस बार मान लीजिए फिर से यूज़र ने यस डाल दिया, फिर से आएगा enter a name equal to, तो ये तब तक चलता रहेगा जब तक वो वाई एंटर करता रहेगा। मान लीजिए इस बार यूज़र ने एन डाल दिया यानी नो, यानी अब यूज़र इस प्रोसेस को कंटिन्यू नहीं करना चाहता। तो उसके बाद क्या प्रिंट कर देगा, उसके बाद प्रिंट कर देगा thanks for using my app, three exclamation के सिंबल। इस तरीके से आपकी स्क्रीन आनी चाहिए। क्वेश्चन क्लियर है? अगर नहीं क्लियर है तो वीडियो को एक बार देखिए दोबारा से और फिर थोड़ी देर बैठ करके सोचिए कि आप ये आउटपुट किस तरीके से ला सकते हैं। ठीक है, और सोचने के बाद अपना प्रोग्राम स्टार्ट कीजिए। All the best.